यारो मुसल्मानों के सबसे बड़े दुश्मन पॉलिटीशन शर्मन बर्गेस ने भी अब इसलाम कबूल कर लिया है दरसल दोस्तों आस्ट्रेलिया के शर्मन बर्गेस दुनिया के उन लोगों में से एक थे कि जिनको इसलाम का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता है शर्मन बरगेस आउस्ट्रेलिया के एक ऐसे गुरूप का हिस्सा थे कि जो मुसल्मानों को मानने पीटने और उन्हें नुकसान पहुचाने का काम करता है वो इसलाम के कितने बड़े दुश्मन थे इस बात का अंदाजा आप सिर्फ और सिर्फ इस बात से लगा सकते हैं कि उन्होंने कहा था कि इसलाम दुनिया के लिए कैंसर है और इससे खतम कर देना चाहिए इसके अलावा सन 2015 में उन्होंने अपने एक बयान में कहा था कि आस्ट्रेलिया की जमीन को मस्जितों से पाक कर देना चाहिए इतना ही नहीं दोस्तों शेर्मन ने वर्ल्ड वाइड लेवल पर मुसल्मानों के खिलाफ कई सारे गाने भी लिखे हैं मगर जब इतना सब कुछ करने के बावजूद भी शर्मन को सुकून नहीं मिला तो उन्होंने इसलाम में कमी तलाश करने के लिए इसलाम की सबसे मुकदस किताब यानि कुरान को पढ़ना शुरू किया और उसमें कमी तलाश करते करते उन्हें महसूस हुआ कि इसलाम ही एक सचा मज़भ है जिसके बाद शर्मन बर्गेस ने आस्ट्रेलिया की एक मस्जिद में इसलाम धर्म कबूल कर लिया ना सिर्फ इसलाम धर्म कबूल किया बलकि साथ ही साथ अपनी फेस्बुक प्रोफाइल पर फिलिस्तीन का जंडा लगा कर इसराइल के खिलाफ खड़े हो गए